करेंगे चिर रबसकार अज हम स्टार्ट करेंगे फिफ्ट लेस्न जो कि स्थ ये नज्ड़कार की कि जो कि लोगतांतरिक अधिकारयों के बारे में फिश पolly मतलब किस परकार के अधिकार हमें अपने देश में प्राप्त होते हैं उसके बारे में बताया है तो इसमें तीन उधारन दिये गई हैं सबसे पहले हम उनका जिकर करेंगे किस परकार के उधारन दिये गए हैं तंत्र जो अधिकारों के भी ना जो जीवन है उसके बारे में बताया है कि जो एक जगह है गवांत नामो बे जो कि गवांत नामो बे की एक जेल है उसके बारे में बताया है कि वहां पर है ना जो अमेरिकी फोज ने दुनिया भर के जो विभिन स्थानों से 600 से भी जादा जो एकठा कर लिए इन लूगों को जो यह गुप डिल जेल में डाल दिया गया और क्यूबा के जो जग़ में टापू है क्यूबा के करीब अपास कुबा के पास एक टापू है उसमें जो अमेरिकी नोसे नाका है उसका कबजा है अमेरिक की जो सरकार है वो कहती है कि ये लोग अमेरिक की जो अमेरिका के जो दुस्मन है जिनोंने जिसे नियोर्क में 11 स्थम्बर 2001 के हमले में इसे जो ज़संबन दित है अनस के पिता जो जमिल है अल बना उन छेसो में से एक है उने केवल संदे के अधार पर पकड़ लिया और जेल में डाल दिया गया है मतलब लोगों का कोई अधिकारी नहीं है कि वो बस संदे के अधार पर उनको पकड़ लिया गया है जो अधिकांस मामले में गिरफतार लोगों के देश की सरकारों को मतलब उनकी गिरफतारी की भी खबर नहीं है कि वो आदमी कहां में अनस के केदियों की तरह जमिल के परिवार वालों को भी अखबारों के मादम से ये ख़बर मिलती है कि उसको उने जेल में रखा गया है। उन कैदियों के परीवारवाले, मेडिया के लोगों, यहां तक कि संयोक्त रास्टर के परतीनिदियों को भी उनसे मिलने की अजय एजाज़त नहीं है. अमेरिकी सेना ने उने गिरपतार किया है और कि पुस्ताच और उनी से फैसला किया कि किसे जयल में डालना है और किसे नहीं मतल़ वो अपनी बिल्कुल मनमानी के अदार पर उनको गिरपतार कर लिया गया है जैसे एक जो Amnesty International है Amnesty International इसकी बात पता ही है कि एक अंतरास्टी ए मानव अधिकार जो संगटर ने Amnesty International मैं को आंतरास्टी के कैदियों में इस्तिति के बारे में सुचनाई कि एकठह करनी कि angled कोसी करी बताया कि उनके साथ जाती की जाती है उनके साथ अमेरिक की कानूनigen के अनुसार प्र भी मिवार ने keyboard कि लोने लिए क्याश्या के लगाए को मतलब उसके पेट में खाना पहुचाना था कि उनको जिंदा भी रखना है पर उनको एक अच्छी स्थिति में भी नहीं रखना है जिन कैदियों को अधिकारिक रूप से निर्दोस करार दे दिया गया है उनको भी नहीं छोड़ते हूँ मतलब उनको भी पकड़ रखा है प्रास्टरसंग के महसाची उने का कि गवांतव बेग के जेल में जेल को बंद कर देना चाहिए अमेरिकी सरकार ने इन अपिलों को मानने से इंकार कर दिया गया है तो मतलब यह एक पहला केस है जहां पर लोगों को मतलब उनके अधिकारों के अनुसार नहीं रखा जा रह है उसमें जो नागरिकों के अधिकार है उन पे बाती है कि जो जैसे देखा कि गवांतव बेग में जो एक अपवाद देखा कि उसमें वहां पर क्या हो रहा है पर जैसे यहां पर बताये की सवधी अरब का उतार नें लिए ऑसवार इन एक ही मतलब राजशाही पृषजाही परिवार है। उसका इसासन चलता है। और राज़ा और शाह को चुनने के बदलने मतलब इस तर की कोई भूमिका ही नहीं होती। शाह की विधाई का कार्येपालिका के लोगों का चुनाओ करते हैं जजों की निक्ति भी वही साह करते हैं उन्हें फैसले का अपलाटने का भी अधिकार रखते हैं लोग कई राजनितिक दल और संगठन भी नहीं बना सकते, मेडिया शाह की मर्जी के खिलाब कोई भी खबर नहीं दे सकती, मतलब फिर वहां भी अधिकार नहीं है, तो यहां पर कोई से अधिकार है, कोई धर्मिक आजादी नहीं है, सिर्फ मुसल्मानों को ही यहां पर नाग कर दूसरे जो दर्म की लोग हैं, अपने घर के अंदर भी पूजा पार्थ में कर सकते, बाहर साराजनिक और धर्मिक अनुस्थान तो कहां की बात है, और तो को वेधानिक रूप से मर्दों से कम तर दर्जा दिया जदा है, उन पर कई तरह की साराजनिक पाबंदिया लग और और गर्मिक और उर्तों को चुनाओ में भाग लेने का अधिकार मिला था, तीसरा बताया है कोसव कोसव एक देस है शायद बालकन कंट्री बोला जाता है इस पर देसमें जो अलब जो अलबानिया के शैनिक है कि लोगों की संख्या बहुत ही जादा थी पर पूरे देस म के लिया से सरव बहुत बहुत संकित थी मतलब है दो तरह के लोग है अलबानियन और सरव अगर सरव रास्टरबाद के भंगत जो मिलसवीक से यहां के चुनाओं में जीत आजिल कर लेते हैं तो उनकी सरकारों ने को सब में के अलबानिया जो लोग है उन पर कठोर वेवार कर तो इसमें एक परिवार की गटना बताई गई है कि जैसे घर में जो हास्बंड वाइब और बच्चे बैठे हुई है तो क्या हुता है कि एकदम से बाहर से डंगों की यवाज आती है तो एकदम से एक फटकाट चाट बहुत जाती है कि जैसे ही खोला जाते है तो जो हस्ब बाहर निकल जाओ और निकलती भी नहीं उस्ते पहले ही उस घर को आग लगा दी जाती है फिर जैसे ओ जो ओरत है वो जब मतलब अपना जो वेयान देती है वो इसमें दर्ज किया गया है कि समाचारों में ऐी कर न हजारों लिपनीयों लोगों के साथ बढताओं के साथ बर्टा यहां पर जैसे यहocलों जो गटनाइ पात आए इसमें पताया कि जो अधिकार है वो हमारे लिए कितने जरूरी है अगर अधिकार ना हो किसी देश में तो वहां पर रहना कितना मुस्किल हो सकता है तो आगे अब जब इस लेस्न में जब लोक्तोंतर में अधिकार कैसे मिलते हैं कैसे अधिकारों पर बात की जाती है इसके बारे में पूरा पढ़ेंगे यहां तक ही आज प्रप्रेशी दोच्ट